हेलो दोस्तों, तो आज आप तीन ऐसे गेम्ज के बारे में जानने वाले हो जिने स spirit endless भी मानजाता है क्यूंकि इनकी ending बहुत ही कम लोगोंने देखिए या तो एसा है कि इनकी ending किसी ने देखी यह जैसरfortable आप स्क्रिन पर देखी सकते हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए और साथी साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे तो गेम नंबर वन आप में से बहुत लोगों ने फ्लापी बर्ड ये गेम तो खेली होगी कहीं कहीं होका तो ये गेम खेल के दिमाग खराब हो जाता है क्योंकि ये गेम ऐसी बनी है कि इसमें कोई भी बहुत जल्दी आउट हो जाए और आपने ये गेम ज़रूर देखी या खेली तो होगी मैं आपको बताओ दू कि ये फ्लापी बर्ड एक विएटनमिस वीडियो गेम आर्टिस्ट और प्रोग्रमर ने बनाई है जिनका नाम डॉंग न्योगेन है आप इनकी तस्वीर स्क्रीन पर तो देखी सकते हैं जिस गेम को कंट्रोल करने के लिए सिर्फ टैप करना पड़ता है और पाइप के बीच से गुजरना पड़ता है तो इस गेम की एंडिंग बहुत ही कम लोग है ने देखिए जो मैं आज आपके सामने रिवील करना चाहता हूं तो इस बंदे का आप देखे सकते सकते स्कोर कितना है यहां तक पहुचना कोई आसान बात तो है नहीं तो आपने से बहुत लोगों ने यह अंताजा तो लगाई लिया होगा कि यह गेम कब एंड होगी क्योंकि ये 900 पे तो बहुत लोग ने ये सोच ही लिया होगा कि ये 999 पे end होती है और ये 999 पे ही end होती है कि 999 जैसे score होता है तो Mario सामने आ जाता है और बहुत लोग इस character Mario जो game character इसको जानते होंगे तो जैसे ये Mario आता है यही पे game खतम हो जाती है अगर आपको ये ending देखके मज़ा आया है तो वीडियो लाइक कर देना और हमारे चैनल को ज़रू सब्सक्राइब कर तो हम चलते है game number 2 पर यानि कि जो Google Chrome की T-rex dinosaur game है ये starting में तो Google Chrome ने सिर्फ time pass के लिए बनाई तो जिनके पास net नहीं है वो bore now इसलिए बनाई थी तो technical terms में Google ने भी announce किया है कि इस game को end करना ना मुनकिन है क्योंकि इस game को end करने के लिए 17 million years एक बंदे को खेलता रहना पड़ेगा जो कि impossible है और इन्होंने ये 17 million years इसलिए रखा है क्योंकि ये जो डाइनोसौर्स है ये भी 17 million years धरती पे थे और ये गें Google Chrome ने 2040 में स्टार्ट कर दी तो अगर आपको ये भी पसंद आया है तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ये गेम नंबर त्री मुझे लगता है आप में से बहुत लोग ने ये गेम तो जरूर खेली होगी सब्वेसर्फ और ये सब्वेसर्फ एक ऐसी गेम है जिसे एक अलग तरह के endless category में डाला जाता है क्योंकि ये गेम हकीकत में endless है क्योंकि यह tracks बार बार repeat होते रहते हैं और आप कभी भी इस गेम का कोई end नहीं कर सकते पर क्यूंकि आपकी device में memory की भी एक limit होती है यानि कि किसी के पास unlimited memory नहीं होती इसलिए आपका device crash जरूर कर जाएगा या फिर किसी किसी की तो battery drain होके ये game खतम हो जाएगी तो आप समझी चुके होंगे कि सब्वे सर्फ इस game का end कैसे होता है आप सामने लिखे articles में तो देखी सकते हैं इन्होंने भी कुछ यही बात कही है तो thank you इस video को watch करने के लिए और हमारे channel को जरूर subscribe करते जाना और जैसे ही subscribe करें तो उस घंटी का icon को तो जरूर दबा देना ताकि हमारी कोई भी नई वीडियो आते ही आपको notification सबसे पहले मेरे और हमारी ऐसे ही amazing videos आप सबसे पहले देख पाए तो आज के लिए इतना ही और हम चलते हैं बाई बाई झाल